ये तो हम सब जानते हैं कि डायबिटिक लोगों को मीठे से बहुत परहेज करना चाहिए, लेकिन क्या आप ये भी जानते हैं कि अगर घुटनों में दर्द और जोड़ों में अकड़न है तो भी मीठा आपके लिए जहर है?
बात तो हैरानी की है, लेकिन कई स्टडीज में आर्थराइटिस के दर्द और मीठे का कड़वा कनेक्शन सामने आया है। इस स्टडी के मुताबिक गठिया के मरीजों में एक खास प्रोटीन बनता है जो ए सी पी ए इसे कहा जाता है। ये प्रोटीन ही दर्द के लिए जिम्मेदार होता है।
बिल्कुल ठीक कह रही हैं मीनाक्षी आप। और असल में जब हम मीठा खाते हैं तो ये पूरा कैसे हमारे शरीर में काम करता है वो समझते हैं। जब हम मीठा खाते हैं तो शरीर में इस प्रोटीन की मात्रा तेजी से बढ़ती है, यानी कि मरीज का दर्द भी कई गुना तेजी से फिर बढ़ जाता है।
अच्छा, वैसे तो शरीर की हड्डियां स्टील से भी छह गुना ज्यादा मजबूत और ताकतवर होती हैं, लेकिन मीठा खाने की वजह से इतनी ताकतवर हड्डियों में अकड़न और सूजन पैदा होने लगती है।
मीठी चीजें खाने से शरीर के अंदर गुड और बैड बैक्टीरिया का बैलेंस तो बिगड़ता ही है। शरीर में साइकोटिन यानी कि वो छोटे छोटे प्रोटीन जिसका जिक्र किया जा रहा था, जो इम्यून सिस्टम को मैसेज भेजने में मदद करते हैं, उनके बढ़ने से हड्डियों का दर्द ज्यादा महसूस होने लगता है।
वैसे आपको अलर्ट करने के लिए हम ये सब बता रहे हैं। और एक बार एक बात और ऐसी है जो मैं फिर से बता दूं, हमारे देश में आठ करोड़ से ज्यादा लोग अर्थराइटिस की परेशानी से ग्रस्त हैं।
अठारह करोड़, ज्योत्सना इसको और बढ़ा दीजिए।
<laughs> बिल्कुल अट्ठारह करोड़ से जो ज्यादा लोग हैं वो अर्थराइटिस के शिकार हैं और तकरीबन चार करोड़ तो ऐसे हैं जिनके घुटने रिप्लेस होने वाले हैं, ऐसी नौबत आ चुकी है, यानी कि नी रिप्लेसमेंट।
ये सारी डराने वाली बातों से अलग मुझे तो फिक्र उन लोगों की हो रही है जो ज़्यादा मीठे के शौकीन हैं। बहरहाल, कुदरत ने इंसानी शरीर में हड्डियों और जोड़ों को जितना मजबूत बनाया, उसे हम सब ने अपनी गलतियों से, अपनी गलत आदतों से उतना ही कमज़ोर कर दिया। आज पांच में से एक पुरुष के घुटने खराब हैं, तो वहीं हर चौथी महिला आर्थराइटिस की शिकार है।
और हैरानी वाली बात तो ये है कि इसके सिम्टम्स बेशक पैंतीस की उम्र में दिखने लगे, लेकिन लोग इसे सीरियसली तो पचास के बाद ही जाकर लेते हैं। ज्योत्सना, वो ये समझते हैं कि अरे अभी तो कोई जोड़ों में दर्द की परेशानी थोड़ी ना होगी, ये तो पचास के बाद की बीमारी है।
हाँ, और फिर यही बात वो कहने भी लगते हैं कि पचास साल में बुढ़ापा आता है और ये बुढ़ापे की परेशानी है, लेकिन यही बदलाव आजकल देखने को मिल रहा है। जो बुढ़ापे की बीमारियां थी वो बहुत यंग एज में लोगों को हो रही हैं, जोड़ों का दर्द लोगों को हो रहा है, घुटनों की प्रॉब्लम्स हो रही हैं, नी रिप्लेसमेंट भी बहुत यंग एज में कराना पड़ रहा है। जबकि इस बात को मानने की हमें ज़रूरत है कि हमें अपने शरीर का ख्याल रखना है ताकि इस तरह की परेशानी ना हो, वज़न नहीं बढ़ने देना है, बॉडी में मिनरल्स और विटामिन की कमी नहीं होने देनी है और इसके अलावा लेस फिजिकल एक्टिविटी से बचना है, क्योंकि less physical activity hormonal बैलेंस को हमारे शरीर में बिगाड़ती है।
और पिछले सत्ताईस महीने से ये बात हम आपको लगातार बता रहे हैं, लगातार आपसे कहते आ रहे हैं कि उम्र पैंतीस की हो या फिर पैंसठ की, न जोड़ों में दर्द होगा, ना आपके घुटने घिसेंगे और ना ही सर्जरी की कोई नौबत आएगी अगर आप रोजाना योगाभ्यास, प्राणायाम, वर्कआउट करते रहेंगे तो। और ये सारी चीजें आज एक बार फिर से Swami Ramdev हमारे साथ बताने के लिए जुड़ गए हैं। स्वामी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, प्रणाम।
स्वामी जी प्रणाम।
प्रणाम स्वामी जी।
प्रणाम स्वामी जी। आज प्रिया भी हमारे साथ फ्लोर पर है।
बहुत बहुत प्रणाम। और आज
आज योगनियों का मेला है स्वामी जी यहाँ पे।
बहुत बहुत सो, सोच रहे होंगे कि ये आदमी के पैर बांध करके कहाँ डाल रखा है। तो ज्योत्सना जी, मीनाक्षी जी, हुसैन भाई, मैं बताना चाहता हूँ कि आप जो बता रहे थे
हम्म
जी
कि मीठा खाने से हड्डियां अंदर से गलने लगती हैं, ये पहले गांव में कहते थे भी मीठा बहुत खाता है, इसका शरीर अंदर से गल जाएगा। उनको चाहे बायोकेमिस्ट्री का, फिजियोलॉजी का, एनाटॉमी का ज़्यादा नॉलेज ना हो, लेकिन उनको शरीर विज्ञान का पता था। और ये जानू बस्ती और घुटनों में जो मालिश करते थे सरसों के तेल की, तिल के तेल की, अलग अलग प्रकार के, अब तो ये पीड़ांतक तेल है। और इधर ये तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, एक्यूपेंचर। आप यहाँ पर देख रहे हो जो है, एक तो यहाँ दर्द पूरे घुटनों से लेकर के नीचे तक पैर में दर्द हो तो एक तो ये सुई लगाते हैं, सुई लगा के ये कि आग सी क्यों लगा रहे हो भाई?
कुछ इलेक्ट्रिक वायरिंग सी लग रही है स्वामी जी ये तो।
हम्म, सुई के साथ फायर है।
आर्टेमिसिया वल्गेरिस प्लांट होता है मेडिसिनल, उसके पत्ते हैं, ये हीट दे रहे हैं। हमारा ब्रेन हीट और इलेक्ट्रिसिटी को बहुत जल्दी ही उसके लिए क्या करता है, अडॉप्ट करता है।
करो फायर करो, इधर करो।
ये तो स्वामी जी पहली बार आपने ये प्रक्रिया दिखाई है।
अब ये प्लांट के पत्ते उनको जला दे रहे हैं और इसकी इसका असर ये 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 एक्यूपेंचर बड़ा जबरदस्त है।
हम्म
और इस प्रक्रिया से भी ज्यादा देखो ये कितना खून पी करके कितनी बड़ी बड़ी हो गई है, ये देखो ये, ओ हो हो हो। अब ये पूरा काला है ना, घुटनों से लेकर के यहां तक ये। अब इसको घुटनों में दर्द हो तो यहां लगाते हैं, अब इसको यहाँ काला पीला है तो यहां सारा केवल गंदा खून पीते, कोई दर्द तो नहीं हो रहा है?
हल्की सी चींटी काट रही है ऐसा लग रहा है।
चींटी जैसा पता लग रहा है। अब ये इधर तो ये लीच मोटी मोटी करीब सौ एक ग्राम इसका खून पिएंगी। इधर ये जो अम्मा है, अब इस अम्मा को यहां और यहां, अब ये सींगी लगा करके घुटनों के दर्द के से ही छुटकारा नहीं, ऑपरेशन से छुटकारा ले दिला देते हैं। अंदर जो osteopenia, osteoporosis, arthritis, rheumatoid arthritis, inflammation, अलग अलग प्रकार के पेन मार्कर से आर ए बढ़ाओ, चाहे सी आर पी बढ़ाओ, चाहे N A A V N H R B twenty seven बढ़ाओ, उसको निकाल देते हैं। ये शरीर के शुद्धिकरण की एक बार थोड़ा निकालो भाई, बड़ी जबरदस्त प्रक्रिया है। ये ऐसे निकलता, देखो इतना तो पानी निकला ऐसे, किसी को ये पानी निकलता है, किसी को खून का कतरा निकलता है और अंदर से ये दर्द ठीक हो जाते हैं। बड़ी जबरदस्त प्रक्रियाएं हैं। अब ये ऐसे अब एक तौर तरीका और है। अभी जो भाई है, अब इसको ये एक पत्थर नुमा चीज है, इसको चाइना में तो कोई गुआसा गवासा अलग अलग बोलते थे, आयुर्वेद में ये वात मोक्षण है, उधर वो रक्त मोक्षण है श्रृंगी चिकित्सा, ये वात मोक्षण। कमर में, पीठ में दर्द हो, घुटनों में दर्द हो, तेरे घुटने घुटने
हाँ, सिंगी लगाए बहुत बढ़िया है, अस्सी परसेंट फायदा है। नरेंद्र राजूमल कड़वा कपड़न, गुजरात, महेश्वरी,
कितने सालों से दर्द था?
पाँच साल से चल नहीं पाता था।
पांच साल से दर्द था, श्रृंगी करवाया। और ये कपाल भाती अनुलोम विलोम तो करना ही है, घुटनों को आगे पीछे दबाओ। है? और तेरा क्या हाल है बेटा?
फ़र्क है, सिंगी लगाई थी मैंने, उससे फ़र्क है।
हाँ,
बस्ती भी करवाई थी इसकी।
क्या नाम है?
सतिंदर कौर।
और ये बहन जी उधर पहले लुढ़कती पुड़कती चल रही थी,
नमस्कार स्वामी जी, मेरा नाम अनीता बेनीवाल है। मैं अ, मुझे जो है पिछले चार साल से रूमेटाइड अर्थराइटिस था और घुटनों घुटनों में सीवियर पेन रहता था मुझे, और यहाँ पर मैं आई हूँ पिछले तीन दिन से और तीन दिन में डिफरेंट थेरेपीज मैंने यहाँ पर कराई हैं।
घुटनों में, अब क्या हाल है?
अब बहुत बेटर फील कर रही हूँ और अच्छे से चल अच्छे से चल पा रही हूँ।
और स्वामी जी आज
जो आर्थराइटिस से पूरी जकड़ गई थी, मैं इसलिए ये थोड़े अलग अलग प्रयोग दिखा रहा हूं आज।
आज के इस कार्यक्रम के बाद
वात मोक्षण, रक्त मोक्षण।
घुटनों के दर्द से परेशान लोग या फिर आर्थराइटिस से परेशान हर कोई बहुत बेटर फील करेगा आज का जब कार्यक्रम वो पूरा देखेगा और इसको नियमित अपने ज़िंदगी में जो आप योगाभ्यास बताएंगे और जो सारे एहतियात बताएंगे उसको अगर शामिल कर लेगा तो। तो स्वामी जी, अब तक जो लोग डायबिटीज़ होने पर भी मीठा छोड़ने की बात करते थे, डायबिटीज़ हो जाने के बाद मीठे से दूर होने की बात करते थे, लेकिन स्टडीज़ तो ये बता रही कि आर्थराइटिस में भी मीठा नहीं खाना है। मीठा हड्डी की सेहत को कैसे नुकसान पहुंचा रहा है, जरा ये समझाइए, क्योंकि मीठा तो जहां कहीं भी दिखता है तो हर एक का मन जो है ललचाने लगता है कि यार थोड़ा सा मीठा, वैसे भी बार बार कहा, ये कहा जाता है कि थोड़ा मीठा हो जाए, कोई भी खुशी का मौका होता है तो।
हाँ, खुशी का इजहार भी मीठे से होता है।
तो देखो, एक तो ये घुटनों की एक्सरसाइज बता रहा हूं, एक तो ये तो बुजुर्गों के लिए एक्सरसाइज है, ऐसे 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 दोनों तरफ से घुटने ऐसे घुमाना, ऐसे ऐसे। और एक है घुटने खड़े खड़े, देखो घुटने ऐसे खींचना छोड़ना ऐसे ये। और एक जो है ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, सौ साल तक ऐसे ही हम india tv पर दंड बैठक लगाते रहेंगे, ये ऐसे। इसको तो अभी नौवें महीने में प्रवेश कर गई है मीनाक्षी जी, वो भी थोड़ा थोड़ा आधा तो कर ही लेंगी। और ज्योत्सना जी की तो ज्योति पूरी जागृत है।
हाँ स्वामी जी, बस वो हो गया, स्लोमो में हो गया सारा काम।
और ऐसे ये
वो धीरे धीरे होता है लेकिन हो जरूर जा रहा है। <laughs>
<laughs> तो देखो ये घुटने के लिए, फिर एक घुटने के लिए ये है, ऐसे बैठ करके आगे पीछे ऐसे दबाना। अब देखो आज ये घुटने का दर्द, ये तो एक जगह घुटने के दर्द की अभिव्यक्ति हो रही है। जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द, fibromyalgia, arthritis, rheumatoid arthritis, R A, C R P, A N A, A V N, H L B twenty seven, ये घुटना का दर्द तो एक बहाना है, पूरे दर्द को मिटाना और भगाना है। अब देखो ये ऐसे ऐसे, अब ऐसे ऐसे, और फिर एक है ऐसे ऐसे।
लेकिन स्वामी जी, जानना मैं ये चाह रहा था
अब ये घुटने के हल्के हल्के अभ्यास हैं
कि मीठा हड्डियों के लिए नुकसानदेह कैसे है और क्यों है?
जी। अब उसको भी बताता हूं। जो मीठा है ये सबसे पहले हमारे पाचन तंत्र को गड़बड़ करता है। आप देखेंगे मीठा खाते ही, मीठा खाने में तो बहुत अच्छा लगता है, इस इससे हमारा, अब देखो ये घुटने की एक्सरसाइज बताता बताता ही बता देता हूं। वात रोग बढ़ता है मूलाधार स्वाधिष्ठान मणिपुर चक्र की गड़बड़ी से। हम इसको ठीक भी यहीं से करते हैं, बस्ती देते हैं, पीड़ांतक क्वाथ की बस्ती देते हैं, गिलोय, एलोवेरा, पारिजात, हार श्रृंगार जिसको कहते हैं, और सहजना, इसका बस्ती एनिमा भी देते हैं। वात बढ़ता है नाभि के नीचे से, कफ बढ़ता है नाभि के ऊपर से, पित्त बढ़ता है यहां से। सब पाचन से ही, सारे मंदाग्नि से ही, इसको जठराग्नि कहते हैं, काय चिकित्सा, अग्नि चिकित्सा, ये आयुर्वेद का मूल सिद्धांत है। तो जब आप मीठा खाते हो तो वो आपके सीधा पाचन तंत्र पर असर करता है और आपकी अग्नि को मंद कर देता है। मंदाग्नि के बाद में फिर जो आपके हड्डियों के लिए पोषक तत्व चाहिए, छोटे छोटे न्यूट्रिएंट्स, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए, आपके हड्डियों के पोषण के लिए जिन प्रोटीन्स की आवश्यकता होती है, अच्छे दो तरह के प्रोटीन है। हमारी पूरा बॉडी जो है प्रोटीन से बनी है, उसमें करीब करीब जो है अस्सी प्रतिशत नब्बे प्रतिशत प्रोटीन की भूमिका है, बाकी तो छोटे छोटे अलग अलग प्रकार की क्षतिपूर्ति के लिए मिनरल्स और विटामिन, न्यूट्रिएंट्स, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बहुत छोटे छोटे होते हैं। तो ये जो हम मीठा खाते हैं ये सीधा हमारे <clears throat> छोटी और बड़ी आंत को और पूरे पाचन तंत्र को, लीवर से लेकर के हमारे पूरे आमाशय पक्वाशय से लेकर के और गाल ब्लैडर से लेकर पूरे पाचन तंत्र का विध्वंस करता है। और इससे फिर हड्डियों की उल्टी गिनती शुरू हो जाती है, खट पट और अलग अलग प्रकार से हड्डियों में डिफॉर्मेशन, अलग अलग प्रकार से वो डैमेज होने, विध्वंस होना वहाँ पर शुरू हो जाता है। इसलिए हमारे यहाँ पर कहा जाता है कि बच्चों को बहुत ज़्यादा, और चीनी के लिए तो बोलते हैं चीनी खाए तो आदमी की हड्डियाँ ही गल जाएंगी, ऐसा बोलते हैं। तो ये पूरे पाचन तंत्र को बैठा देता है।
अच्छा स्वामी जी,
आप किसी को चॉकलेट खिला दो, चॉकलेट खिलाने के बाद में उस बच्चे की भूख ही मर जाती है जी।
चलिए अब कम से कम ये बात समझ में आ रही है कि मिठास किस तरह से नुकसानदेह है। लेकिन स्वामी जी देखिए, अभी तक आप
अपने बारे में हुसैन लेकिन बता दीजिए कि आप खुद मीठे के कितने शौकीन हैं, इसलिए तब से एक ही सवाल के पीछे <laughs> आप पड़े हुए थे।
और ये
मैं मैं सोच रहा था मीनाक्षी कि स्वामी जी थोड़ी गुंजाइश दे दें कि हाँ थोड़ा बहुत मीठा खा सकते हैं भाई।
और इसमें इसमें मीना इसमें इसमें मीनाक्षी जी एक बात और कर ले, मीठे में ना, तो इसमें मीठे में क्या करें, खजूर खाएं, अंजीर खाएं, मुनक्का खाएं,
हाँ।
अब गर्मा गर्म जलेबी का मजा तो स्वामी जी इसमें नहीं मिलेगा।
नेचुरल जो मीठा है, नेचुरल जो स्वीट है, नेचुरल जो स्वीटनर्स हैं।
हाँ।
अभी देखो गर्मा गर्म जलेबी कभी कभी खा लेना, सप्ताह में या महीने में। आप जैसे जो जवान हैं उनको सप्ताह में, जो बुजुर्ग हैं उनको महीने में एक बार मीठा खाने की छूट है। फिर लेकिन वो एक बार खाया हुआ वो सात दिन में, एक महीने में फिर उसका वो निष्प्रभावी हो जाएगा। ऐसे तो रोज हमारे शरीर में, अब देखो एक अगला विज्ञान बताता हूँ, जैसे वात, पित्त और कफ कहाँ से पैदा होते हैं। फिर वात का असर पूरे शरीर पर होता है, पित्त का असर जो हमारे पित्ताशय पर, और फिर बी पी बढ़ता है उससे आंखों में और शरीर में जलन और स्किन प्रॉब्लम होती है, और कफ का असर फिर पूरा शरीर मोटा होता है, उसका रेस्पिरेटरी ट्रैक पर ज़्यादा असर होता है, उससे शरीर में गांठें और कैंसर आदि बनते हैं, मोटापा आदि बढ़ता है, वो अलग बात है। ऐसी एक और विज्ञान थोड़ा सा बता देता, लंबे लंबे श्वासों के साथ। तो ये जो है आज हम वात रोगों के लिए जो योगाभ्यास बता रहे थे, तो एक तो ये अभ्यास जो बताए थे इन अभ्यासों को कर लें, और साथ में जो है ये छोटी छोटी बातें जिनका शरीर से बहुत गहरा संबंध है और जिस पे ध्यान बहुत कम लोग देते हैं। वात पित्त कफ बढ़ने से सारे रोग हमारे शरीर में पैदा होते हैं। अब आपने बढ़ाने वाला तत्व बता दिया, अब मैं घटाने वाले तत्व की बात करता हूं।
ठीक है स्वामी जी,
एलोवेरा, हम जो है india tv पर पूरा का पूरा इसके बारे में सारा की सारी सूचनाओं को बड़े अलग अलग प्रकार से उसको ग्राफिक्स के जरिए भी बताते रहते हैं। एलोवेरा, गिलोय, निर्गुंडी, पारिजात और सहजना, पांच चीजों का यदि जूस पी लिया ना तो ये वात का प्रशमन हो जाता है। ये भी तो बड़ी बात है।
यदि गोखरू पी लिया, यदि गोधन अर्क पी लिया, और लौकी का जूस नहीं, जूस ठंडा होता है, सूप पी लिया, तो अंदर से जितने भी ये पेन मार्कर्स बढ़ते हैं, ये जो अलग अलग प्रकार के दर्द को पैदा करने वाले प्रोटीन्स बढ़ जाते हैं, और अलग अलग प्रकार के इन पेन मार्कर्स को रेगुलेट करने के लिए ये भी घुटने के लिए बड़ा अच्छा है, वेट भी कम हो जाता है इससे। तो अलग अलग प्रकार के जितने भी ये पेन मार्कर्स हैं, चाहे आपने प्रोटीन के लेवल पर से उसकी शुरुआत की, अब मैं उसको R A C R P A N A A V N H L B twenty seven E S R uric acid A S O, जितने भी ये पेन मार्कर्स फिर बढ़ते हैं। अच्छा, एलोपैथी में डायग्नोसिस सिस्टम में मॉडर्न मेडिकल साइंस ने ये तो बता दिया कि दर्द बढ़ता है तो ये चीज़ें गड़बड़ी होती हैं, अंदर ऑस्टियोब्लास्ट ऑस्टियोक्लास्ट सेल्स का इम्बैलेंस हो जाता है, बोन फॉर्मेशन बोन रिजॉर्प्शन गड़बड़ हो जाता है, और इससे पूरा हड्डियों का मेटाबॉलिज्म गड़बड़ हो गया। तो इतना तो बता दिया, लेकिन ये ठीक कैसे होगा? ये इसके लिए लोग क्या लेते हैं? पेन किलर, क्या लेते हैं? स्टीराइड, और क्या लेते हैं? बायोलॉजिकल्स। इस ये दवाइयाँ नहीं है, ये दवा के नाम पर धोखा पैथा धोखा है। इसलिए मैं कहता हूँ ये एलोपैथी में बहुत सी जगह तो धोखा पैथी हो जाती है, और आदमी के साथ में इतनी ज़्यादा क्रूरता होती है कि आदमी सोचता है कि मैं तो पेन किलर खा रहा हूँ, स्टीराइड ले रहा हूँ।
और स्वामी जी इसीलिए योगो योगापैथी में ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ने की ज़रूरत है और इसलिए आज यहाँ स्टूडियो में स्वामी जी आपके शिष्यों की तादाद बढ़ा दी गई है। आज प्रिया भी हमारे साथ हैं, ज्योत्सना और मीनाक्षी के साथ साथ, शायद आपकी नज़र अभी तक पड़ी नहीं है, तो आज तीन शिष्य यहाँ पर आपके साथ योगाभ्यास कर रहे हैं।
हाँ
वैसे तो देश और दुनिया में तमाम लोग आपके साथ योगाभ्यास कर ही रहे
हाँ, अरे प्रिया जी प्रणाम आपको। प्रिया जी और पूजा जी की भी रोज पूजा करता हूँ मैं आजकल।
प्रणाम स्वामी जी।
हैं। <laughs> स्वामी जी एक और बड़ी मुश्किल है, घुटनों का दर्द।
प्रणाम प्रणाम। अब इन अब
एक विषय स्वामी जी और शामिल कर लेते हैं। घुटनों का दर्द स्वामी जी कार्टिलेज के घिसने से होता है और बढ़ती उम्र के साथ घुटने खराब होना समझ में आता है, लेकिन पैंतीस साल की उम्र क्या होती है?
जी मेरे भाई,
पैंतीस साल की उम्र में अगर घुटने घिसने लग जाएंगे तो फिर क्या आ, फिर क्या कहना है? फिर वो हम लोग बचपन में सुनते थे नई जवानी में आजा ढीला, तो ये पैंतीस साल की उम्र में कैसे ये कार्टिलेज घिस जा रहा है, इसकी वजह क्या है?
बड़ा अच्छा मुहावरा पढ़ा आपने।
तो देखो इसकी वजह है हड्डियां अंदर से कमजोर पड़ गई, और जो हड्डियां अंदर से कमजोर पड़ी तो इसके लिए एक तो मैंने अभी गिलोय एलोवेरा ये तो बताया ही बताया, गिलोय एलोवेरा निर्गुंडी पारिजात सहजना, इसका रेडीमेड उपाय चाहे तो ये ऑर्थोकेयर है, जिसकी हड्डियां अंदर से ये पूरा रिपेयर कर देता है। अभी जो मैं बोल रहा था ऑस्टियोब्लास्ट ऑस्टियोक्लास्ट सेल्स के इम्बैलेंस से इम्बैलेंस होने से बोन फॉर्मेशन, बोन रिजॉर्प्शन हमारा बॉडी का इम्बैलेंस हो गया, कमजोर पड़ गया मेटाबॉलिज्म हड्डियों का। फिर वो अंदर से कार्टिलेज घिसने लगते हैं। कार्टिलेज जो हमारे बनते हैं ये प्रोटीन से बनते हैं। अच्छे वाला प्रोटीन चाहिए तो अच्छे वाला प्रोटीन किससे मिलेगा? अच्छे वाला प्रोटीन मिलेगा मूंग की दाल छिलके वाली या बाकी सब दालों से भी, लेकिन मिक्स दाल खाएं ज्यादा अच्छा है। अच्छे वाला प्रोटीन मिलेगा दूध से। अब दूध में थोड़ा शिलाजीत और हल्दी ले ली और दूध में लाक्षादि गुग्गल ले लिया। ये लाक्षादि गुग्गल, ये योगराज महायोगराज गुग्गल, और ये दर्द फिर हड्डियों के साथ साथ कार्टिलेज के साथ साथ फिर अंदर हड्डियों में प्रवेश हो जाता, नस नाड़ियों में, तो त्रयोदशांग गुग्गल। और फिर उसके साथ स्किन प्रॉब्लम्स भी हो जाती है, जैसे भाई को दिखा रहे थे और मोटी मोटी लीच, भाई अब इसकी लीच उतार दो, तगड़ी तगड़ी हो गई है, तो ये अंदर पहुंच जाता है, फिर स्किन के पर भी उभरने लगता है और स्क्लेरोस जो है इससे एक्जिमा, लिकोडर्मा, सोराइसिस और स्क्लेरोडर्मा तक हो जाता है।
अच्छा स्वामी जी, ये लीच जो भी स्क्रीन पर दिख रही थी, इससे जुड़ा एक सवाल आ रहा था जहन में, हो सकता है बहुत सारे लोग भी सोच रहे हो।
बहुत खतरनाक मामला है। तो खैर ये अंदर से हड्डियों को पुष्ट करने के लिए बहुत जरूरी।
बारिश के मौसम में हमारे ऑफिस में भी बहुत सारी लीच टहलती रहती है, तो आप जो आपके पास लीच है उनको कोई खास ट्रेनिंग दी गई है या हम भी लोग कभी कभी अगर मिल जाए तो इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं?
जरूर। <laughs>
मामला जहरीला हो जाएगा हुसैन। <laughs>
तो ये लीच पालतू है, तो ये इनको पाला गया है, ये जहरीली लीचें नहीं है। और फिर इनको निकाल करके हल्दी में डालते हैं, फिर इनको वमन कराते हैं और ये आदमी के शरीर के इन्फेक्शन चेक कराते हैं। इन्फेक्टेड जो होती हैं फिर उनका मोक्ष कर देते हैं, और जो इन्फेक्टेड नहीं होती हैं वो करीब तीन से पांच बार तक रीयूज हो जाती है। इनकी उल्टी करवाओ भाई, जब वो हल्दी खाती है ना तो ये जो खाया पिया इसको वही उल्टी करा देते हैं, वमन करवा देते हैं।
स्वामी जी बड़ी योगी किस्म के लीच है। योगी योगी लीच है।
मतलब ये कि सामान्य तौर पर अगर जो हम लोग को बाहर दिख रही है उसका इस्तेमाल नहीं करना है, मैं ये समझना चाह रहा था।
हाँ, योगी ना उसका इस्तेमाल नहीं करना। और देखो ये ना, ये केवल टॉक्सिन्स को ही पीती। ये जो हम सिंगी में निकालते हैं या देखो आप निकाल रहे हैं ना इसका ये पूरा, अब ये जो लीच का पूरा वमन हो रहा है, कितना गंदा गंदा खून निकल रहा है। तो ये जो लीच से या सिंगी से या जो वातमोक्षण हो रहा था, देखो इसकी पीठ पूरी लाल हो गई है, इससे ये उभारा इसके अंदर के दर्द को। चलो भाई खड़े हो जाओ, अब छोड़ दो, अब क्या हाल है तेरी पीठ का, खड़ा हो, नहीं ऐसे अच्छा बोल रहा है कि india tv पर दिखाई दे रहा हूं या वैसे सच में फायदा हुआ है? नब्बे परसेंट फायदा हो गया।
कमर सीधी करके देख रहे हैं।
क्या नाम हुआ? राजकुमार। उसके घुटने का दर्द आगे पीछे झुक पूरा नब्बे परसेंट कमर में फायदा हो गया। यह वातमोक्षण, इधर है रक्तमोक्षण जो चल रहा है, लीच थेरापी और श्रृंगी थेरापी, रक्तमोक्षण। फिर ये इधर जानुबस्ती और ये बहुत जबरदस्त है एक्यूपेंचर और ये एक्यूप्रेशर, ये बड़ा जबरदस्त है। ये जो पूरे गैप्स हैं ना, ये सारे गैप्स में दबाते हैं ऐसे, ये और ये यहां से दबाते हैं ऐसे, और फिर घुटने के चारों तरफ भी दबाते हैं। इस पर थोड़ा पीड़ांतक तेल से, पीड़ांतक पीड़ानील ऑइंटमेंट से या पीड़ानील स्प्रे भी लगा देते हैं। ये छोटी छोटी चीजें। फिर इसमें जो प्राचीन काल से परंपरा से हमारे यहाँ तेल बने आते थे, महानारायण तेल, फिर ये जो है प्रसारिणी तेल, फिर ये जो है बला तेल जिनका अंदर से बिल्कुल ही कमज़ोर हो गया हो, तो ये सैंधवादी तेल, अलग अलग प्रकार के जो तेलों से जो मसाज। और मैं तो कहता हूँ जिनको भी तकलीफ है ना, शरीर में कष्ट है, उनको गोमुखासन तो करना ही चाहिए, ये अंदर से वात का विध्वंस करता है। उनको तिल का तेल ही खाना चाहिए, उनको बाकी सब तेल जितने भी रिफाइंड ऑयल है सब बंद कर देना चाहिए। उनको सुबह सुबह हो सके तो वर्जिन कोकोनट ऑयल एक चम्मच पी लेना चाहिए।
अच्छा स्वामी जी, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है
वर्जिन कोकोनट ऑयल, तिल का तेल या गाय का घी या बटर एक चम्मच सुबह खा लेना चाहिए। उससे पूरी हड्डियां, कहते हैं भाई हाड़ चिकने रहेंगे, घी खाया करो। जी कुछ पूछ रहे थे आप, पूछ लो हुसैन।
स्वामी जी, देखिए प्रोटीन की बहुत बात हो गई, कैल्शियम और फास्फोरस इनकी कमी से भी आर्थराइटिस होने का खतरा रहता है और महिलाओं में इसकी डेफिशिएंसी काफी देखी जाती है।
अच्छा हाँ
तो तो इसकी कमी महिलाओं में ना हो, इसके लिए उनको क्या क्या करना है?
स्वामी जी, कैल्शियम का तो अक्सर हम ध्यान रखते हैं, लेकिन फास्फोरस और ये मैग्नीशियम जैसे बाकी विटामिन हैं, इन्हें हम बिल्कुल ही भूल जाते हैं।
तो सारे विटामिनों की रेडीमेड पूर्ति करनी हो तो मैंने आज बताया कि ये ऑर्थो केयर जो है ना, ये जबरदस्त है। मैंने जिन लोगों का दो हज़ार तक आर ए फैक्टर बढ़ गया था, जिनका C R P, N A, A V N सारा पूरा बायोकेमिस्ट्री गड़बड़ हो गई थी, उनको खिलाया एक एक चम्मच, और साथ में पेड़ानिल गोल्ड और ऑर्थोग्रिट, ये तो रामबाण है, ये तो अचूक औषधि है। पेड़ानिल गोल्ड और ऑर्थोग्रिट, ये इसके लिए ये दिए खाली पेट पेड़ानिल गोल्ड ऑर्थोग्रिट। बाकी बचपन से ही कोई दूध दही छाछ, जैसे मैं बचपन से दूध दही छाछ खाता पीता रहता हूँ, तो मेरे शरीर में कैल्शियम की, किसी भी प्रकार के प्रोटीन की, किसी भी प्रकार के फास्फोरस की, मैग्नीशियम की, और ये ओमेगा की भी कमी होने से दर्द होता है। ओमेगा की भी कमी नहीं, उसको तो फ्लैक्सीड से भी पूरा कर लेते हैं। वैसे न्यूट्रीला ओमेगा या सीबकथॉर्न भी हम उसके लिए देते हैं। फिर विटामिन डी और बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी होने से भी हड्डियां कमजोर होती है अंदर से।
तो ये छोटे छोटे पूरक तत्व हैं। मूलतः तो मैंने कहा पूरी बॉडी प्रोटीन से ही बनी है, कार्टिलेज से लेकर के बाकी सब कुछ, लेकिन हड्डियां जो है उसके लिए कैल्शियम और फास्फोरस की ज़रूरत है, और उसके लिए दूध, दही, छाछ सबसे बेस्ट हैं। और आटे में सिंघाड़े का आटा, रागी का आटा, बाजरे का आटा, जो चने का आटा, ये बेस्ट होता है। तो ये सारी चीज़ें बड़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए मैं कहता हूँ एलोवेरा दो सौ ग्राम एलोवेरा का पल्प, आज हमने एलोवेरा यहाँ पर मोटा सा दल देना, और ये पत, ये सारे पत्ते देना इधर, ये सारे पत्ते आज हमने इसीलिए रखे हैं, इसमें से कुछ तो तेल में डाल के पका ली, या हड़जोड़ भी है, या हड्डियों को जोड़ देती है, इसके जैसे अलग अलग जोड़ दिख रहे हैं ना, तो ये जोड़ देती है और बहुत जबरदस्त है।
चलिए, ये सारी चीज़ें स्वामी जी जो हमारे दर्शक हैं वो अपनी डायरी में नोट डाउन कर रहे होंगे।
और ये ये एलोवेरा और गिलोय मात्र इतना ही पीते रहे ना, बाकी ये धतूरा आदि नहीं, ये तो पकाने के लिए धतूरा और बाकी आखा, ये तो तेल में, तिल के तेल में पका के, मैंने कहा था तिल का तेल का ही सेवन करना, बाकी तेल नहीं खाना। तिल का तेल, गाय का घी, सरसों का तेल, साउथ वालों के लिए नारियल का तेल, यही तेल सर्वोत्तम है। रिफाइंड ऑयल ना खाएं। और मल्टीग्रेन एलोवेरा दो सौ ग्राम, बीस ग्राम इसके अंदर अंकुरित मेथी जो यहाँ रखी हुई है, ये अंकुरित मेथी, अंकुरित मेथी बीस ग्राम, और इसमें हल्दी, ये जो हल्दी का पौधा रखा है ना, कच्ची हल्दी, कच्ची हल्दी दस ग्राम, गाय का घी और उसमें छोंक लगा के थोड़ा सा जीरा, धनिया जो है सौंफ आदि जो भी डालना हो उसमें, अजवाइन आदि, और इसी की सब्जी खाओ और मिलेट्स खाएं।
ठीक है,
तो ये आज का पूरा फुल कोर्स हो गया।
जी
ये जो कर लेंगे तो सौ साल तक, फिर ये वेटिंग लिस्ट है ना चार पांच करोड़ लोगों के घुटनों के ऑपरेशन कराने वाले की, ये घट के जीरो पर आ जाएगी। सौ साल तक घोड़े की तरह टनाटन दौड़ेंगे मेरे भाई हुसैन जी, मीनाक्षी जी, ज्योत्सना जी,
बिल्कुल स्वामी जी, अब एक स्टडी का भी जिक्र कर लेते हैं। ये जो स्टडी सामने आई है इसके मुताबिक अर्थराइटिस और माइग्रेन में कनेक्शन देखा गया है, यानी कि घुटनों के दर्द और माइग्रेन का जो सर में दर्द होता है उसमें कनेक्शन है।
प्रिया जी, पूजा जी।
अब जिन महिलाओं को माइग्रेन था आ, उन्हें अर्थराइटिस की भी समस्या का पता चला। ऐसा क्यों है और ये इन दोनों का कनेक्शन क्या है और इससे कैसे बचा जाए?
वातज, पित्तज, कफज तीनों तरह का ही सिर दर्द होता है। जो भी शरीर में दर्दें होती हैं, घुटनों में, कमर में, पूरे शरीर में दर्दें होती हैं, उसका एक तो सारे दर्द की जो अनुभूति है वो घुटने के साथ साथ ब्रेन में होती है। यदि आदमी के ब्रेन को सुन्न कर दिया जाए तो कितना ही दर्द होता रहे पता ही नहीं लगेगा। दूसरा, ये वात जो यहाँ दर्द कर रहा है ये दिमाग में भी वात घुसता है। इसके लिए हम ज्योतिषमती और अणु तेल से नस्य करवाते हैं, और जिनको कफज होता है उनको भी फिर ये नस्य कराते हैं, और जिनको पित्तज होता है उनको फिर वमन करवाते हैं। एक तो ये कनेक्शन है कि वात बढ़ने से भी सिर में दर्द होता है, और सिर में दर्द होता है तो वात बढ़ा तो उसका असर फिर घुटनों में और कमर में और पूरे शरीर में भी दर्द होता है। तो वातज जो है वो शिरोवेदना है।
और उसके लिए ये ज्योतिषमती का तेल ये दूध में डाल करके पी लो और ज्योतिषमती से नशे कर लो। तो और मेधावटी और मेमोरगिट तो अप्रतिम है ही। और जिनको नींद भी ना आती हो ना, नींद ना आने से भी सिर में दर्द और फिर ये वात प्रकोपित होता है। आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य, ये तीन वात रोगों के लिए वैसे तो सारे आरोग्य का आधार का है, लेकिन ये वात रोगों के लिए परम औषधि है। आहार का ध्यान दो, नींद पूरी आनी चाहिए। और मैंने कहा ना, बस्ती, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर चक्र कमजोर पड़ता है तो वात रोग बढ़ते हैं। इसके लिए संयम पूर्वक जीवन जियो। ब्रह्मचर्य का पालन का मतलब कोई सबको सन्यासी नहीं होना, गृहस्थ में भी संयम पूर्वक जीना। अति भोग, अति विलासिता ये ठीक नहीं है जीवन के लिए।
एक और एक और स्वामी जी टॉपिक इंक्लूड कर लेते हैं।
तो ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बड़ी महत्वपूर्ण है।
स्वामी जी स्वामी जी कई केसेस में देखा जाता है कि प्रेगनेंसी के बाद अर्थराइटिस हो गया, तो पहले तो ऐसी नौबत ही ना आए, आए इसके लिए कौन कौन सी चीज़ों को प्रेगनेंसी के पूरे इस नौ महीने के पीरियड में करना चाहिए, और अगर मान लीजिए तब भी किसी को अर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो गई तो फिर इसका क्योर क्या है?
तो पीरियड के देखो, एक तो लेडीज के पीरियड गड़बड़ होते हैं ना, उससे भी, तो उसके लिए तो दस मूल्य, वो वातनाशक भी है और वो माहवारी को जो है ठीक करता, मंथली को ठीक करता है। फिर प्रेगनेंसी के दरमियान हमने मदर्स प्लस बताया था, बहुत ज़बरदस्त है। अब डिलीवरी के बाद आपने देखा होगा, और आपको तो मैं हरिद्वार से बना करके भेज दूंगा, क्योंकि आप एक अच्छी पत्रकार भी हैं, अच्छी योगिनी भी हैं। अब तो आपका व्यक्तित्व विराट होता जा रहा है, सबके लिए बता रहा हूँ, महिलाओं के लिए, खाली मीनाक्षी जी की प्रशंसा नहीं है, जो भी योग कर रही हो उन, उन महिलाओं का विराट व्यक्तित्व हो जाएगा ही। आपके लिए तो हम हरिद्वार से ही, क्योंकि मैं मानता हूँ सब माँ बहन बेटियों के लिए हरिद्वार उनके पीहर जैसा है, तो हमारे यहाँ पर ये करते थे, डिलीवरी के बाद गोंद के लड्डू देते थे। तो गोंद के लड्डू ना, गोंद जो है वो हड्डियों को मजबूत बना देता है, हड्डियों को जोड़ देता है। ये खाली मान्यता ही नहीं है, इसके ऊपर हमने रिसर्च भी कर लिया है। गोंद बोलो, सलाय गूगल बोलो, गूगल गोंद, गूगल भी एक गोंद है, सलाय गूगल भी एक गोंद है, और बबूल का गोंद और कुमठ का गोंद, ये गोंद है। तो ये पांच तरह के गोंद आपको मिला करके थोड़ा उसमें अजवाइन, और आपको मैं गाय के घी में थोड़ा सा उसमें हल्की सी अजवाइन, थोड़ी सी मेथी, उसको भी पहले दूध में भिगो देते हैं अजवाइन और मेथी को, और फिर उसको थोड़ा सा घी में भून करके और उसका लड्डू बनाकर जो खिलाते हैं ना, वो इसीलिए देते हैं कि वात का प्रकोप ना हो और हड्डियां मजबूत रहें, और उससे दूध भी पूरा बढ़ता है।
जी।
देखो जो है, जब माँ ये घी और ये लड्डू खाती है ना, इसको जा, जाफे के लड्डू बोलते हैं, इसको अजवाइन के लड्डू बोलते हैं, अलग अलग जगह इसका कई जगह तो आ, आ,
जापे के लड्डू, बिल्कुल बिल्कुल।
और इसमें शतावर और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा हल्का सा ये और डाल दिया तो माँ का दूध इतना हो जाएगा कि पड़ोसन के बच्चे भी आकर के पी सकते हैं, नहीं तो अपने वाले ही बाट देखते रहते हैं, फिर जो है वो बच्चे मजबूत नहीं हो पाते।
चलिए स्वामी जी, अब वक्त हो गया है कि सवालों को शामिल किया जाए,
जिन
चूंकि सवालों की एक लंबी फहरिस्त मेरे सामने आ चुकी है। और स्वामी जी, पहला सवाल बलवीर बलवीर सिंह का है।
कर लो कर लो, नहीं तो फिर हंसी मजाक थोड़ी ज्यादा हो जाएगी।
आ, बलवीर सिंह ये सवाल अपनी पत्नी के लिए पूछ रहे हैं जिनकी उम्र पैंतालीस साल है। उनके दोनों पैरों की नस फूल जाती है और रस्सी जैसी उलझ जाती है, और उन्होंने पतंजलि की दवा भी ली। दवा को जब तक वो खा रही हैं तब तक उन्हें आराम रहता है, लेकिन दवा छोड़ते ही परेशानी फिर होने लगती है। तो स्वामी जी, दवा का कोर्स कितने टाइम का हो कि परेशानी दोबारा लौटे ना, या इसके अलावा और कौन से उनको योगाभ्यास करने हैं?
नसें फूल जाती है तो एक तो त्रयोदशांग गुग्गल ले खाने के बाद, त्रयोदशांग गुग्गल, गोक्षरादि और चंद्रप्रभावटी, ये तीन तो ये गोली खा ले। और खाली पेट ये पीड़ानील गोल्ड ले ले और पुनर्नवादी मंडूर ले ले, नस का फूलना बंद हो जाएगा। और ये जो अभी बता रहे थे ना ये, और एक लेप लगा ले, उसमें शिलाजीत, गुग्गल, हल्दी, अदरक, एलोवेरा, एलोवेरा ये जो है इसका ये पल, ये बड़ा जबरदस्त है ये एलोवेरा, और इसका लेप लगा ले। और फिर एक बार ये लीच करवा लेने तो भाई साहब को की थी, अब उसको पूरा बस खाली हल्दी लगा करके पट्टी बांध दी, लीच करवा ले, पूरा अंदर की नसों की सूजन, दर्द और जो भी इन्फ्लेमेशन और वहाँ के जितने भी पेन मार्कर्स हैं उनको निकाल करके बाहर कर देते हैं। और साथ में ही पीड़ांतक क्वाथ उसको उबाल करके थोड़ा एरेंड का तेल डाल करके और उसकी बस्ती ले ले, थोड़े दिन गोधन अर्क ले ले, थोड़े दिन जो है गोखरू का पानी पी ले, पूरा अंदर का दर्द, वाटर टेंशन, अंदर का इन्फ्लेमेशन बाहर निकल जाएगा। अगला प्रश्न ले लो। ये बातें छोटी छोटी हैं लेकिन बड़ी महत्वपूर्ण है, तो छोटी छोटी बातों का ही ध्यान रखेंगे तो बड़े बड़े रोगों से निजात मिल जाएगी।
ठीक है स्वामी जी, अगला सवाल, चूंकि वक्त स्वामी जी है ज़्यादा नहीं रह गया आज, तो अब हम अगले पड़ाव की तरफ चलते हैं। आ, स्वामी जी, यौगिक अभ्यास आपने करवा दिए, बहुत सारी औषधियों के बारे में आपने बताया। अब ज़रा वो एक ख़ास नुस्खा भी बताइए जो आर्थराइटिस के दर्द में इंस्टेंट लोगों को आराम दे, घुटने की तकलीफ हो या फिर कोई और दर्द, फौरन राहत दे। आप स्वामी जी इसकी तैयारी करें तो तब तक मैं कल के कार्यक्रम के बारे में दर्शकों को बता देता हूं। हेल्थ स्टडी में हुआ खुलासा, क्यों नहीं घटता जंक फूड से बढ़ा हुआ मोटापा, बढ़ गया वजन तो स्लो होगा दिमाग, वक्त रहते करें ओबेसिटी का इलाज। योग गुरु के पांच वेट वेट लॉस टिप्स आजमाएं, शुरुआत में ही मोटापे पर ब्रेक लगाएं। अगर आप या आपकी फैमिली या रिश्तेदारों में, दोस्त में कोई भी मोटापे का शिकार है तो कल का ये हमारा शो जरूर देखिएगा। खुद भी अलर्ट रहें, दूसरों को भी समझाएं कि वजन ना बढ़ने दें, क्योंकि वजन बढ़ गया तो बहुत मुश्किलें होंगी। इसलिए बढ़ते वजन पर शुरुआत में ही कैसे रोक लगाएं, जानने के लिए कल हमारा ये कार्यक्रम जरूर देखिएगा। शुरुआत इसकी हो जाएगी ठीक सात बजकर छप्पन मिनट पर। स्वामी जी, तो आज क्या है खास नुस्खे में?
तो देखो, एक तो ये दालचीनी को ना आप घर में ही ऐसे खरल में, इमाम दस्ता में ऐसे कूट करके, मिक्सी में कूट करके पाउडर बना करके ले सकते हैं, नहीं तो दालचीनी हमने भी लोगों को उपलब्ध करा दी है। ये दालचीनी ले और इसको शहद के साथ, ये दालचीनी का पाउडर है, इसको शहद, अब शहद भी हम ओरिजिनल देते हैं, शहद भी अंदर से हड्डियों को मजबूत करता है। ये एक चम्मच शहद ले ली ले लिया और इसमें करीब दो ग्राम ये दालचीनी मिला दी, और इसको खाने से भी आर्थराइटिस में, जोड़ों के दर्द में, घुटनों के दर्द में फ़ायदा होता है। बाकी ये कोलेस्ट्रॉल के लिए, हार्ट के लिए और डाइजेशन के लिए तो अच्छा है ही है।
स्वामी जी, दिन में कितनी बार लेना है और कितने दिनों तक लेना है और मात्रा जरा बता दीजिएगा।
तो ये एक चम्मच, एक चम्मच देखो, बाकी जो मीठा है वो शरीर को नुकसान करता है जो, लेकिन हनी है ये पूरे शरीर को ताकत देता है, हड्डियों को भी ताकत देता है। तो मीठे मीठे में भी फर्क है। तो चीनी वाला मीठा तो किसी को नहीं खाना। आज से गुड़, शक्कर, हनी इसी का, या खजूर, अंजीर, मुनक्का आदि को भी खाने का संकल्प लेंगे। और ये एक चम्मच से ज़्यादा नहीं खाना, एक एक चम्मच सुबह शाम मात्र दो बार खाना है। और यदि किसी को शुगर हो तो फिर वो एलोवेरा ले ले, एलोवेरा का ही जूस, एलोवेरा और ये इधर ये जो गिलोय है, एलोवेरा और गिलोय तो रामबाण है। एलोवेरा और गिलोय का ही जूस पी लिया तो शुगर वालों की शुगर भी अच्छी हो जाएगी और आर्थराइटिस से भी मुक्ति पाएंगे। और वापस मैं पांच चीज़ों को दोहराना चाहता हूँ। मे, मेथी तो मेथी का पानी भी और मेथी का ये अंकुरित मेथी का दाना भी, ये तो फायदा करता ही करता है। गिलोय, एलोवेरा, पारिजात, हार श्रृंगार, ये हार श्रृंगार के पत्ते हैं, हार श्रृंगार और जो है ये सहजना, ये निर्गुंडी, इनका ही जूस पी लेंगे ना पांच चीज़ों का, तो पूरा हिंदुस्तान सब प्रकार के दर्दों से, वात रोगों से मुक्त होगा। और यही रोग मुक्त भारत का सपना रोज हम सा, सात बज कर के छप्पन मिनट कर लेकर के आते हैं। कल मोटापा भी घटाएंगे, भारत माता का और धरती माता का वजन घटाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत प्रणाम।
प्रणाम स्वामी जी।
प्रणाम स्वामी जी।